404 रुपया 400 क्या रुपया देखा यह देखा आई देखा इस समय है आलू मंडी ठटिया में जैसंकर ट्रेडिंग कंपनी वे आप बहिए जो आएं माउल में बिलाल में लगें अब इदर की तरफ अगर देखें तो माउल कंचन आलूम लगाना के बहिए कंचन आलूम बर्मा आज चला भाई बंटाइए बाई चार सब्सक्राइब कर दो अदो बोल बेंदा आई चार सब्सक्राइब टीन सब्सक्राइब यह देखिए बढ़िया है नमबर एक लिए लिए हैं आप लिए 431 रुप्य आज प्रदान जी उपर बात करवाई दी है यह दम एक रुप्य काटावाई तो बढ़िया एक नमबर क्वाल्टी कार तो बढ़िया एक नमबर क्वाल्टी कार तो हेक नमबर है इस नमगनी पट प्ट विया हा घकतर रुप्य पर पानी या था प्यादी पिचे वी रहा हा तोड़त दृत्धर या ने दो लोगना पट है हांकि बात हैं तो अंधिश्ण करूं कर दो जो प्यूंगा नहीं बिलेगा मली तब जाए पक्की बाद सब्सक्राइब कर जो कर दिछान है ऩाग अ कल मैंचे कर दो में विधिक भी वह बोलो अ अ है यह तरब नीचे कर दो आई अ है अ चला एक डेखो बैपारी बैपारी व्यादेखो देख रहे हैं आलूं को तो यह है फिलाल में ढटिया अलूं अंदर बिकरी का माउच चला अब बैपारी वज्या थोडे काट यारी में कुल किनारे पई तो पतक्राइब गाए कि विटी मागों अधियार अधित कर गार चार दो ग्यार अधियारा विवागिया तो ये पार आद ये जो मामला इसे तो और है अच्छा समाजिके बाद काम मीट्र है ओने मीट्र है तो हमन पहुंचा है वह जित्ते बताई रहे मीट्र का मैं लंभी चोड़ी करें को इसा फाइदा ना यह वह मीट्र जाँ घर दाके जिकनल गिए वादब देखां लिखें लिखें शाड़ाए लिखां लिखां डेकां लेकां कि अश्चाइन फॉब्दू अगरी बताओ चार दो एक जित्तम बताओ जित्तम बताओ जित्तम बताओ तोले एक वर कटवाई लिए पाइगेट का दिक्कादा कटवाओ बात के लिए बर्मा जी भिलाल में आज नीचे उतरने की उम्मीद नहीं है आज काटा जो है बर्मा जी यह सलाई उपर रखी है यह देखिए यह वाला आलू कर बात करें आलू दिखा रहे हैं और यह आलू है यह देखो यह देखो पर जाए आज देखो यह देखो यह देखो आप लाइन पर आए माम लाइन पर आए पहुंची कहानी बहीं है गिरी गई गरी गई किनारे भाय है अगर बात करें तो अधोग बहीं जो इसारा किया था उसी बाओं में इसालो की विक्री अभी किस्ति में हो चुकी है और बात की जाए तो चार सो इक्यानवे रुपए पाइकिट के इसाथ से अधिए टैक्री से लिए भाई सब्सक्राइब के समझ minder है को आए यह यह थाए अगर बात की जाए तो प्रदान जी ने एक 90 रुपए का काटा यह देखिए एक 90 रुपए का काटा यह देखिए एक 90 रुपए तो पुल मिला के अगर बात की जाए तो इस आलू की विक्री चार सो एक 90 रुपए पाइकिट हो गई ठटिया अलू मंडी में और बारिस के बाद कहीना कहीं अगर देखा जाए तो बैपारी लगातार देख रहे हैं कि कहीना कहीं आलू खरीदें और अलू खरीदेने के बाद लगातार अपनी लोडिंग करने का प्रियास कर रहे हैं और सभी की बात की जाए तो मंडी में बारिस के बज़ेश कहीना कहीं आमदनी कम है और भाव में अगर देखा जाए तो अच्छे आलू में लगबग में 10-20-30 रुपए का 20 रुपए तक का उचाल देखने को मिल्या ठटिया अलू मंडी से आज का वीडियो पसंद आया हो तो जादां से जादां किसानों तक सेर करें ताकि सभी किसानों को सई और सटीक जानकारी ठटिया अलू मंडी से मिल सके